नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है संजय विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं agri mantra changing the way of thinking. इस वीडियो में हम बात करेंगे UPPSC agriculture Pre-Exam के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का। तो ये सेशन का पार्ट 11 है, अभी तक 10 वीडियो हो चुकी हैं। तो जिन्होंने भी पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है, इस वीडियो के बाद चैनल की प्लेलिस्ट में जाके उन वीडियोस को आप देख सकते हैं। और ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में रहेगी। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहें। आगे चलते हैं, जानते हैं क्या इस वीडियो में खास। यहाँ पे हम टॉप 20 यानी 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों का डिस्कशन करते हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। साथ ही वीडियो के आखिरी में हम क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में भी बात करते हैं और इनसे जुड़े कुछ पॉइंट्स का भी हम चर्चा करते हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो की लिंक शेयर कर दीजिए, इस वीडियो के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए। चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which of the following instrument is used for measuring angle of slope। यानी हिंदी में अगर हम बात करें तो ढलान के कोणों को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण का प्रयोग किया जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई सारे एग्जामों में इसको पूछा भी गया है। आपकी परीक्षा के हिसाब से भी ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जानते हैं क्या इसका सही आंसर। तो इसका जो सही आंसर है वो है इंक्लाइनोमीटर। तो याद रखना कि जो ढलान के जो कोण बनते हैं यानी कि जो स्लोप एंगल बनता है, एंगल ऑफ स्लोप, उसको हम मेज़र करते हैं इंक्लाइनोमीटर से। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा, क्योंकि इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट से एक दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिए जाते हैं। जैसे अगर वो पूछे कि हाइट को कौन से इंस्ट्रूमेंट से हम मापते हैं, तो उसको हम अल्टीमीटर से मापते हैं, ये आप याद रखिएगा, हाइट को अल्टीमीटर से मापते हैं। फिर वो पूछे कि विंड की जो स्पीड होती है यानी हवा की जो गति होती है उसको किससे मापते हैं, तो उसको हम मा-, मापते हैं एनीमोमीटर से, ठीक है। और अगर वो पूछे आपसे कि ग्रोथ ऑफ प्लांट यानी कि पौधे की वृद्धि हम किससे मापते हैं, तो वो भी क्रिस्कोग्राफ से मापते हैं। याद रखिएगा, प्लांट की जो ग्रोथ होती है वो हम क्रिस्कोग्राफ से मापते हैं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे वो पूछ लेता है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होती है सॉइल की, उसको हम किससे मेज़र करते हैं या किस इंस्ट्रूमेंट से उसको हम मापते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बनता है ये, और इसको आपको याद रखना है, ये आपका पिक्नोमीटर, पिक्नोमीटर से हम इसको मेज़र करते हैं, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ सॉइल। आपके एग्जाम के हिसाब से काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये बन सकता है। पोटोमीटर पूछ लेता है, पोटोमीटर का, अ, किस, अ, में यूज़ करते हैं, तो ट्रांसपाई-, ट्रांसपायरेशन को मापने के लिए हम poto, P O T O, potometer को हम उपयोग करते हैं, ठीक है। और एक और होता है इंस्ट्रूमेंट इसी से मिलता जुलता है जिसको हम कहते हैं porometer, P O R O, porometer. ये स्टोमेटल बिहेवियर को बताता है, ठीक है। टेंसियोमीटर के बारे में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, तो जो टेंसियोमीटर होता है वो सॉइल मॉइस्चर टेंशन को बताता है, ठीक है। और विंड डायरेक्शन को कौन दिखाता है, तो विंड डायरेक्शन को विंड वैन दिखाता है।
W A N E vane, wind vane बताता है विंड की डायरेक्शन। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट हैं, कुछ पॉइंट हैं जो एग्जाम में सीधे आते हैं। I hope आपको क्लियर हुए होंगे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे। यहाँ पे बात हो रही है Senker is a trade name trade name of which herbicide, यानी सेंकर किस शाकनाशी का तकनीकी नाम है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है वो है मेट्रीब्यूजिन। याद रखिएगा मेट्रीब्यूजिन का जो ट्रेड नेम है उसको हम सेंकर कहते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। Name of the soil micro organism which is free living bacteria and non symbiotic. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बनता है ये, हिंदी में जाने उस मृदा सूक्ष्म जीव का नाम बताएं जो स्वतंत्र जीवित रहने वाला बैक्टीरिया है और गैर सहजीवी है। ठीक है, सहजीवी का मतलब होता है सिम्बायोसिस सिम्बायोटिक और नॉन सिम्बायोटिक हो गया मतलब कि गैर सह सहजीवी। ठीक है, तो जानते हैं इसका क्या सही है आंसर। इसका जो आंसर है वो है एजेटोबैक्टर। याद रखना, मेरे हिसाब से आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको आपको याद रखना है। आंसर है एजेटोबैक्टर। ये नॉन सिम्बायोटिक होता है और ये फ्री लिविंग बैक्टीरिया भी अगर सिंपली पूछे तब भी एजेटोबैक्टर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हम यही आंसर टिक करेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। यहाँ पे फिर बात हो रही है कि the overhead cost is also known as, यानी ऊपरी लागत या ओवरहेड को निम्न नाम से भी जाना जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है वो है फिक्स्ड कॉस्ट। शॉर्ट में इसको एफ सी भी हम कह सकते हैं। फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है, ये लेवल ऑफ प्रोडक्शन के साथ या लेवल ऑफ आउटपुट के साथ ये चेंज नहीं होता है। ठीक है, इसको हम फिक्स कॉस्ट कहते हैं या फिर इसको ओवरहेड कॉस्ट भी कहा जाता है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, the plough used for maximum moisture conservation, यानी अधिकतम नमी संरक्षण के लिए उपरोक्त हल का उपयोग किया जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि यहाँ पे बात हो रही है कि हमको मिट्टी में अधिक से अधिक नमी का संरक्षण करना है, मॉइस्चर का कंजर्वेशन हमको करना है, तो हम कौन से प्लाऊ का हल का हम प्रयोग करेंगे। ठीक है, इसका जो सही आंसर है वो है चीजल। याद रखना, चीजल प्लाऊ का उपयोग कर किया जाता है मॉइस्चर कंजर्वेशन के लिए और सबसे डीप प्लोइंग के लिए भी इसी का प्रयोग करते हैं। डीप प्लोइंग की भी अगर वो बात करें तो चीजल प्लाऊ से ही डीप प्लोइंग की जाती है। ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा प्रश्न है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे, H C N toxicity is related to, यानी एच सी एन खालिस्तान से संबंधित है। ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न बनता है और इसका जो सही आंसर है वो है सोरघम। इसके बारे में कुछ पॉइंट्स को हम जान लेते हैं जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट रहे।
सोरघम यानी इसको हम हिंदी में ज्वार भी कहते हैं, ठीक है, या इंग्लिश में कई बार ज्वार ही लिखा आ जाता है, ठीक है। इसका जो टू एन होता है वो होता है ट्वेंटी। सोरगम बाइकलर इसका बॉटेनिकल नेम होता है, ये आपको याद रखना है, ये कई बार पूछता है। तो एच सी एन के बारे में अभी हम जान लेते हैं। एच सी एन क्या होता है कि ये एक आ, मतलब पॉइजनियस होता है, एक जहर टाइप का होता है। ये क्या होता है कि ये नी स्टेज जब होती है उसकी नी हाइट जो होती है नी स्टेज पे इसका कंसंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा होता है प्लांट में, ज्वार में, ठीक है। एच सी एन का मतलब होता है हाइड्रोसाइनिक एसिड, ठीक है, इसको शॉर्ट में एच सी एन बोल देते हैं, हाइड्रोसाइनिक एसिड। कहीं कहीं धुरेन भी लिखा रहता है तो धुरेन भी इसी को कहा जाता है, और प्रूसिक एसिड। ये तीनों नाम इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है क्योंकि ये एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। एच सी एन तो आपको पता है, हाइड्रोसाइनिक एसिड भी पूछ लेता है, और एक पूछता है प्रूसिक एसिड, ठीक है, धुरिन भी पूछता है, तो ये आपको याद रखना है। और जब हम फोडर पर्पज से इसका उपयोग करते हैं तो इसकी फ्लोरिंग के बाद ही हम इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। ये मेनली आप याद रखना नी स्टेज पे ये ज़्यादा इसका कंसंट्रेशन होता है प्लांट में, उस टाइम हम एनिमल को एज अ फोडर इसका हम प्रयोग नहीं करते हैं या फोडर को हम नहीं खिलाते हैं उस टाइम पे, ठीक है। एक और क्वेश्चन और बनता है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं, जैसे कि यहाँ पे पूछता है फर्स्ट हाइब्रिड ऑफ सोरघम या ज्वार, तो उसको आप याद रखिएगा वो है C H S C H S one. ये 1964 में, उन्नीस सौ चौंसठ में इसको रिलीज़ किया गया था, याद रखना सी एच एस वन। एक ज्वार की भी आती है, इनमें बहुत से स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न होती है, तो ज्वार की जो पहली हाइब्रिड है वो है एच बी वन। आप इनको याद कैसे रख सकते हैं, ये उन्नीस सौ पैंसठ में आई थी, ठीक है, पी ए यू लुधियाना से, ठीक है। तो ज्वार का है आपका सी एच एस, ज्वार यानी सोरघम, एस आएगा बीच में, सी एच एस वन उन्नीस सौ चौंसठ में, और एच बी यानी बाजरा एच बी वन ये उन्नीस सौ पैंसठ में आई थी। इनमें आपको कन्फ्यूज़न नहीं होना है क्योंकि ये दोनों वेराइटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई सारे एग्जामों में इनको पूछा गया है, ठीक है। कुछ और पॉइंट्स को हम जान लेते हैं, जैसे कि ज्वार की हम अगर सीड रेट की बात करें तो 10 से 12 होती है। ज्वार की जो होती है सीड रेट होती है 10 से 12 के जी पर हेक्टेयर। अगर फोडर पर्पज से हम ग्रो करेंगे सीड रेट उसकी होगी 40 से 50 के जी पर हेक्टेयर, ये आपको याद रखना है। और सोरगम को कैमल ऑफ डेजर्ट भी हम कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है, इसको कैमल क्रॉप या फिर कैमल ऑफ डेजर्ट भी इसको कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। एक पॉइंट और जान लीजिए, जो सोरगम होता है उसके जो दाने में लाइसिन की मात्रा नहीं होती है या कम मात्रा में होती है, लेकिन ल्यूसिन जो होता है वो प्रचुर मात्रा में होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको आपको याद रखना है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लेता है। और इस प्रश्न का जो आंसर है वो है सोरघम। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, the basic unit of extension work is, यानी विस्तार कार्य की बेसिक यूनिट है। ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इसका जो सही आंसर है वो है फैमिली। याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे, यहाँ पे बात हो रही है the term philosophy originated from, यानी शब्द फिलोसॉफी से उद्भवित है। ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है, इस टाइप के प्रश्न एग्जाम में एक दो एक दो पूछ लेता है। और इसका जो सही आंसर है वो है ग्रीक। याद रखना फिलोसॉफी जो है वो ग्रीक वर्ड से संबंधित है। एक चीज़ और जान लीजिए, जैसे कि कोई भी वर्ड है, जैसे हॉर्टिकल्चर हो गया आपका, एग्रीकल्चर हो गया, फ्लोरिकल्चर हो गया, इनके लास्ट में आ रहा है कल्चर। जब भी कल्चर आता है यानी कि वो लेटिन वर्ड से है अधिकतर, ठीक है। याद रखने के लिए आपको इनमें याद रखने में समस्या नहीं होगी। और किसी वर्ड के लास्ट में आता है लॉजी, ठीक है, या नोमी, जैसे एग्रोनॉमी, ठीक है, पेटालॉजी, तो फिर ये ग्रीक वर्ड में आ जाते हैं। लॉजी आ गया मतलब ग्रीक वर्ड के आसपास आएंगे, ठीक है। तो और कुछ अलग वर्ड हैं जैसे आपको याद रखना पड़ेगा, जैसे फिलोसॉफी है तो इसका जो आ, सही आंसर है वो है ग्रीक। याद रखिएगा आपको, ये इंपॉर्टेंट है। फिर आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर नौ पे, the total rainfall obtained from south west monsoon in India is, यानी भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून से प्रतिशत वर्षा होती है। मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। और इसका जो सही आंसर है वो है पचहत्तर से अस्सी परसेंट, यानी हमारे भारत में जितनी भी वर्षा होती है उसका पचहत्तर से अस्सी परसेंट जो वर्षा होती है वो साउथ वेस्ट मानसून से ही होती है। आपको इसको याद रखना है। फिर आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे, specific combining ability of the parents should be high in order to develop, यानी हिंदी में अगर हम बात करें तो पेरेंट की विशेष जुड़ाव की क्षमता उच्च होनी चाहिए ताकि विकसित हो। क्या विकसित हो? तो आंसर है हाइब्रिड। ये भी याद रखिएगा, ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। फिर आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे कि disc angle of disc plough, यानी डिस्क हल का डिस्क कोण होता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई सारे एग्जामों में इसको पूछा गया है। और इसका जो सही आंसर है वो है बयालीस से पैंतालीस डिग्री। याद रखना जो डिस्क एंगल होता है प्लाऊ का, नॉर्मली यूँ याद रखिए डिस्क एंगल होता है प्लाऊ का, वो होता है लगभग पैंतालीस डिग्री होता है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे, मेज इज़ अ प्लांट, यानी मक्का एक पौधा है। ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न बनता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसका जानते हैं क्या है इसका सही आंसर, और इसका जो सही आंसर है वो है मोनोसियस। याद रखना मेज जो है वो मोनोसियस प्लांट होता है। मोनोसियस का मतलब होता है कि इसमें आपके जो इनकी जो फ्लोरोसेंस होती है, इनकी जो हैबिट होती है, मेज जो होता है मोनोसियस होता है, इसकी जो मतलब डिफरेंट टाइप की इन्फ्लोरेसेंस होती है, मतलब कि मेल और फीमेल अलग अलग टाइम पे मैच्योर होते हैं, ठीक है। जो मेल वाला पार्ट होता है उसको हम बोलते हैं टेसल, और फीमेल वाला जो पार्ट होता है उसको हम सिल्क कहते हैं। इनको आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और ओरिजिन से संबंधित क्वेश्चन पूछ लेता है, कुछ पॉइंट्स को हम जान लेते हैं जो एग्जाम में आते हैं। जो मेज का ओरिजिन है इसको हम मेक्सिको बोलते हैं, मेक्सिको इसका ओरिजिन माना जाता है, या सेंट्रल अमेरिका कह लीजिए, सेंट्रल अमेरिका, ठीक है, ये इसका ओरिजिन हम मानते हैं, ठीक है। और इसमें जो क्रोमोसोम होते हैं वो होते हैं टू एन बराबर ट्वेंटी, इसमें क्रोमोसोम होते हैं, याद रखना, कई बार पूछा है एग्जाम में। और ये जो होता है क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप होती है, ये भी आपको याद रखना है। मेज जो है वो क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप होती है और इसको क्वीन ऑफ सीरियल कहा जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसको हम क्वीन ऑफ सीरियल भी कहते हैं, यानी कि अनाज वाली फसलों की रानी इस फसल को हम कहते हैं, ठीक है। मेज का जो येलो कलर होता है वो क्रिप्टोजेंथिन से होता है, ये भी, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। फिर मेज का एक क्लासिफिकेशन और जान लेते हैं। इसमें मेज का जो क्लासिफिकेशन मतलब इसको सात ग्रुप में बांटा है एंडोस्पर्म के बेसिस पे, इसके जो कैरेक्टर हैं एंडोस्पर्म उसके बेसिस पे इसको सात ग्रुप में इसको बांटा है सर्टेवेंट ने 1899 में, ये पूछा जाता है। तो जैसे आप जानते होंगे डेंट कॉर्न कहते हैं, एक डेंट कॉर्न टाइप होता है, एक होता है फ्लिंट कॉर्न, एक होता है स्वीट कॉर्न, और एक होता है फ्लोर कॉर्न, एक होता है पॉपकॉर्न, एक बैक्सी कॉर्न होता है और एक पॉड कॉर्न होता है। तो पॉपकॉर्न से बहुत सारा एग्जाम में पूछा जाता है कि पॉपकॉर्न जो होता है उसका साइंटिफिक नेम पूछ लेता है, ठीक है, जिसको हम जिया मेज एवाल्टा कहते हैं। तो याद रखना पॉपकॉर्न जिया मेज एवाल्टा। बैक्सीकॉर्न से पूछ लेता है तो सेराटीना होता है, पॉडकॉर्न से पूछ लेता है तो जूनिकाटा होता है, और स्वीट कॉर्न इंपॉर्टेंट है, इससे पूछ लेता है तो इसको हम जिया मेज सेकराटा कहते हैं। फ्लिंट कॉर्न का तो एग्जाम में पूछा ही गया है, फ्लिंट कॉर्न जो होता है इसको हम इंडिया में कल्टीवेट करते हैं। फ्लिंट कॉर्न के बारे में थोड़ा सा हम जान लीजिए, जो फ्लिंट कॉर्न होता है इसको हम इंडिया में ग्रो करते हैं, कल्टीवेटेड होती है, इसकी कल्टीवेशन होती है। जिया मेज इंडूराटा इसको हम कहते हैं, इंडूराटा इसको हम कहते हैं, जिया मेज इंडूराटा, ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा है ये भी क्वेश्चन। फिर आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर तेरह पे। यहाँ पे बात हो रही है eureka is a variety of, यानी यूरेका एक प्रजाति है, ये भी अच्छा प्रश्न है और इसका जो आंसर है वो लेमन है। तो याद रखिएगा सही आंसर है लेमन। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि national research centre of plant biotechnology is located at, यानी पादप जैव प्रौद्योगिकी राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र में स्थित है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। यहाँ पे बात हो रही है एनआरसी प्लांट बायोटेक्नोलॉजी की, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है न्यू दिल्ली, यानी कि प्लांट बायोटेक्नोलॉजी जो है वो न्यू दिल्ली में स्थित है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे, इफ्को इज आ, यानी इफ्को एक है, ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न बनता है और इसका जो आंसर है वो है फार्मर्स एंड फर्टिलाइजर्स कोऑपरेटिव, ये इसका सही आंसर है। इफ्को का पूरा नाम है Indian farmers fertiliser cooperative limited, पूरा नाम याद रखिएगा, कई बार पूछ लिया है एग्जाम में, Indian farmers fertiliser cooperative limited, ठीक है।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे, is the moisture content in soil increases the thermal conductivity of soil, यानी मृदा में नमी की मात्रा बढ़ने पर मृदा की ऊष्मीय चालकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये इस प्रश्न में पूछा जा रहा है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और जानते हैं क्या है इसका सही आंसर। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी इंक्रीज, यानी अगर मिट्टी में मॉइस्चर का जो लेवल है, नमी की मात्रा अगर बढ़ रही है तो उसकी जो थर्मल कंडक्टिविटी होती है यानी कि ऊष्मीय चालकता जो होती है वो भी बढ़ जाती है, यानी कि मॉइस्चर बढ़ेगा तो जो उसकी थर्मल कंडक्टिविटी है वो भी इंक्रीज हो जाएगी। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आपको याद रखना है। कुछ पॉइंट्स को अगर चाहें तो आप जान लीजिए जो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लेता है। जैसे कि सैंडी सॉइल जो होता है उसकी बल्क डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है। बल्क डेंसिटी किसकी ज़्यादा होती है, तो सैंडी सॉइल की बल्क डेंसिटी क्ले के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है, ठीक है। और फास्फोरस का एक पॉइंट जान लीजिए कि जो फास्फोरस होता है H two P O four, H two P O four negative, ये एसिडिक पी एच पे अच्छे से एब्जॉर्ब होता है, यानी कि कॉमनली ये इस फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है phosphorus H two P O four negative में, एसिडिक पी एच यानी सात से कम पी एच पे। और P O four three negative ये होता है हाई पी एच पे एब्जॉर्ब होता है फास्फोरस में, ठीक है। ये उनके फॉर्म है, तो याद रखिएगा आप, काफ़ी अच्छे पॉइंट्स थे ये। और चीजल प्लाऊ का आपको बता ही दिया है कि ये डीप प्लाउइंग करने के काम में आता है, ये लगभग 60 सेंटीमीटर डीप प्लाउइंग कर देता है, 60 सेंटीमीटर गहराई तक ये मिट्टी की जुताई कर देता है। तो इन पॉइंट्स को आपको याद रखना है और इस प्रश्न का जो सही आंसर है वो है इंक्रीज, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे, rock phosphate is used in, यानी रॉक फॉस्फेट का प्रयोग में होता है। ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न बनता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। इसमें क्या है, रॉक फॉस्फेट जो है वो साइट्रेट और वाटर दोनों में सोलुबल होता है, इनसोल्युबल होता है, sorry citrate and water insoluble होता है। और इसमें जो होता है 20 से 40% इसमें फास्फोरस यानी पी टू ओ फाइव की इनमें मात्रा पाई जाती है रॉक फॉस्फेट में। और इसका जो मेन काम होता है वो एसिडिक सॉइल की रिक्लेमेशन यानी कि अम्लीय मृदाओं के सुधार में भी हम इसका प्रयोग करते हैं। काफ़ी अच्छा प्रश्न बनता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। रॉक फॉस्फेट में लगभग 20 से 40% तक फास्फोरस होता है और एसिडिक सॉइल के रिक्लेमेशन या एसिड सॉइल में इसका हम यूज़ करते हैं। काफ़ी अच्छा प्रश्न था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे, the most dominant nitrogenous substance in milk is, यानी दूध में सर्वाधिक प्रमुख नत्रजन युक्त पदार्थ है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा प्रश्न है और इसका जो सही आंसर है वो है केसीन। याद रखिएगा दूध में सबसे ज़्यादा अगर नाइट्रोजीनियस सब्सटेंस है वो होता है केसीन प्रोटीन। प्रोटीन में कुछ मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है या नाइट्रोजन से ही मिलकर बने होते हैं कुछ प्रोटीन, ठीक है। तो आपको इनको याद रखना है। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आंसर है केसीन।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे, nicotine content percentage in cigarette tobacco, यानी सिगरेट तंबाकू में निकोटीन प्रतिशत है। यहाँ पे निकोटीन कंटेंट पूछ रहा है तंबाकू में कितने प्रतिशत होता है सिगरेट तंबाकू में, और इसका जो आंसर है वो है 1 से 3%। याद रखिएगा, ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न है। और आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 20 पे, before transplanting of paddy puddling is done, यानी धान की रोपाई से पूर्व पडलिंग की जाती है ताकि, जानते हैं, to increase the availability of nutrients, ठीक है, to increase the activity of micro organism, ठीक है, to reduce the percolation of water in soil, ये भी सही है, to increase the percolation of water in the soil, ये नहीं होगा। क्या होता है पडलिंग, पडलिंग में क्या होता है कि जब आप धान ट्रांसप्लांटेड जो राइस होती है, ट्रांसप्लांटिंग राइस होती है, आप उसको जो लगाते हैं रोपाई वाली धान, तो उसको लगाने से पहले आप खेत की जो मिट्टी होती है उसको आप मचाते हैं, यानी उसको मतलब आप उसमें आप रोटर बेटर चलाएंगे, कल्टीवेटर चलाएंगे, उसको आप उसकी पडलिंग करते हैं उस, ठीक है, पानी के साथ उसकी आप पडलिंग करते हैं। तो ये ट्रांसप्लांटेड राइस में की जाती है। और इसका मेन उद्देश्य क्या होता है, तो इसका जो होता है increase the availability of nutrients, ये भी होता है। और इसका मतलब क्या होता है कि जो आप मतलब, अ, पौधे को जो भी आप पोषक तत्व दोगे वो काफ़ी अच्छे से उसको मिल जाए, ठीक है। ये सब पॉइंट्स होते हैं, लेकिन सबसे अच्छा जो पॉइंट है वो हमको याद रखना है, to reduce the percolation of water in soil, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है और ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। आपके एग्जाम के पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसका जो सही आंसर है वो है reduce the percolation of water in soil, ठीक है। जो वाटर का परकुलेशन होता है उसको कम करने के लिए भी हम पडलिंग करते हैं, या फिर वीड का इन्फेस्टेशन यानी कि खरपतवार कम से कम लगे, कम से कम उगे, उसके लिए भी हम पडलिंग करते हैं। लेकिन मेन मोटिव है according to option reduce the percolation of water in the soil. I hope आपको ये सब पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। तो आगे चलते हैं हम, अब हम बात करेंगे आज का प्रश्न यानी क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। इससे पहले हम जान लेते हैं कि प्रीवियस वीडियो में एक प्रश्न आपसे पूछा गया था जिसका जवाब आपको कमेंट में देना था। अब हम जान लेते हैं उसका सही आंसर क्या है। उसमें आपसे पूछा पूछा था कि मेज प्लांट, जो मेज प्लांट है उसमें क्या होता है, तो उसका जो सही आंसर है उसमें है टेसल अपीयर फर्स्ट, यानी कि जो मक्का होता है, मे, मेज प्लांट होता है, उसमें जो मेल पार्ट होता है यानी कि जो टेसल होता है उसको हम मेल पार्ट कहते हैं, वो सबसे पहले अपीयर होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये उसका सही आंसर है। अब हम बात करेंगे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। यहाँ पे बात हो रही है कि the P W P was proposed by, यानी पी डब्ल्यू पी यानी परमानेंट बिल्टिंग पॉइंट किसके द्वारा दिया गया। काफ़ी अच्छा प्रश्न है ये भी, और इसका जो सही आंसर है वो आपको कमेंट में बताना है। और ऑप्शन है Schofield, Sorensen, Briggs and Sands और नन ऑफ दीज. इनमें से कोई एक सही आंसर है जिसको आपको बताना है कमेंट में।
तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको बहुत अच्छे से पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर अभी तक आप agri mantra चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही चाहें तो agri mantra के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और जिन स्टूडेंट्स ने इस सेशन, इस सीरीज़ की पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके पुरानी वीडियोस को आप देख सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।